थर्ड के ए में देखते हैं क्या पूछा गया है। Fat is completely digested in the, तो फैट जो है हमारा कंप्लीटली डाइजेस्टेड कहाँ पर होता है? तो हमें जो बताना है स्टमक में नहीं होता, माउथ में तो होता ही नहीं है, माउथ में तो हमारी जो स्टार्टिंग प्रोसेस होती है, तो जो हमारा कंप्लीट डाइजेस्ट होता है वो कहाँ होता है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में, और लार्ज इंटेस्टाइन में तो ज़्यादातर हमारे वाटर एब्जॉर्ब होता था और सेल, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड का बी में देखते हैं, water from the undigested food is absorb mainly in the, तो अनडाइजेस्टेड फूड की बात कर रहा है। अनडाइजेस्टेड फूड में क्या होता था, सिर्फ वाटर बच जाता था, और जो वाटर बचता था वो कहाँ पर होगा हमारा, सिर्फ लार्ज इंटेस्टाइन में होगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन बहुत ध्यान से करना, एमसीक्यूज होते हैं, हल्की सी भी गलती हो गई तो बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ।